अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं शहला आदिल, शहलाज़ व्लॉग में welcome. आज मैंने बनाए मज़ेदार से कटलेट स्कूल के लिए। स्कूल ओपनिंग हो गई है और
पानी बॉईल कर रही थी तो बस अब पानी बॉईल करके ये सेरेलैक वगैरह बनाती हूँ ना, तो उसके लिए पानी बॉईल करके रख लेती हूँ और फिर बॉयल पानी बच्चों को देती हूँ ज़्यादातर, तो फिर इसमें से दे देती हूँ। ये बहुत ही मेरा अच्छा सा थर्मास है, तीन लीटर इसमें आराम से पानी आ जाता है और तकरीबन दो दिन तक पानी इसमें गर्म रहता है। बस रात के जो काम थे वो कंप्लीट कर रही हूँ। मैंने कहा थोड़ा पानी डाल दूँ, धो के रखा है इसको। ये छोटी सी जब मेरी वानिया थी तब लाए थे इसके बाबा, तो अभी तक चल रहा है ये।
अभी अजहान आप भी पढ़ें बेटा, चले नाश्ता करें मेरे प्यारे प्यारे बच्चे। क्या करें यशफा, बिस्मिल्लाह पढ़ें बेटा। यशफा, आज मेरे बच्चे नाश्ता कर रहे हैं। बाहर का मौसम बहुत ही खूबसूरत हो रहा है माशाल्लाह से। आज भी ओ शानज़े आप ही आ गई हैं। चले वानिया बेटा करें नाश्ता। चलें अभी अजहान नाश्ता करें बेटा। चलें जी, क्या खा रहे हैं आप लोग? हम्म, मैंगो। यशफा क्या खा रही हो? मैंगो पार्टी हो रही है भाई, मैंगो पार्टी। खाओ खाओ, कांटे से आके खाओ। अभी मैं बनाने लगी थी आलू के कटलेट्स बच्चों के लिए। मैंने कहा चलें थोड़े से बना देती हूँ, मौसम थोड़ा अच्छा है। आलू में मैंने चाट मसाला, थोड़ा सा कुटी हुई मिर्चें, नमक, हरी मिर्चें और बस ये चीज़ें डाली थोड़ी सी, और बस मैं अभी इसके कटलेट्स बनाने लगी हूँ। ब्रेड कटलेट्स बनाऊँगी। थोड़ा सा मैं चिली सॉस डालूँगी इसमें, जायका बहुत अच्छा आता है इससे। ये बच्चों का फीका सा है, बच्चों के लिए फीका बना रही हूँ। ये ब्रेड ले रही हूँ मैं और इसको थोड़ा सा पानी में सोक करेंगे, हल्का हल्का सा। और इसका पानी जो है ना आप निकाल देंगे थोड़ा ना, कि ज़्यादा हो जाता है ना तो फिर फ्राई अच्छे से नहीं होता। ये बस हल्का हल्का सा आपने इसको करके दोनों तरह से ना पानी निकाल लेंगे आप इसका। इस तरह से सारे करके रख लें और बस फिर आप अपनी आलू की फिलिंग इसमें भरेंगे।
बच्चों के स्कूल भी स्टार्ट हो गए हैं तो उनके लिए लंच के लिए भी बना के रखे हैं थोड़े।
आप इसके किनारे उतार लीजिएगा, उससे बहुत अच्छे बनते हैं ये। पानी मैंने निकाल दिया था सारा, और अब इस तरह से आप शेप बना लें, कोई सी भी शेप बना लें आप, गोल बना लें आप बेशक, ऐसे लंबे में हम इसकी शेप बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। दबा दबा के इसका पानी निकाल दें। थोड़ी सी फिलिंग लेंगे, थोड़ी सी फिलिंग लेके और इस तरह से करेंगे। बस इसको इस तरह से घुमा घुमा के सारे आप बना लें कटलेट्स इस तरह से। ये देखिए,
अंडा ले लेंगे, अंडे को अच्छी तरह से फेंट लेंगे और ये जो हमने कटलेट्स बनाए हैं अंडे में डिप करके इसको हम, ऑयल मैंने गरम करने रख दिया है, इसको हम ऑयल में डाल लेंगे इस तरह से करके। तो बस हल्का सा ऑयल गरम हो गया है हमारा। मैं किनारे नहीं उतारती क्योंकि अभी मुझे लगता है ज़ाया हो जाएगा, क्योंकि हम कोई दूसरी डिज़र्ट तो बना नहीं रहे हैं, मीठे में हमें होता है चलो हम उतार लें, लेकिन ये कि मैं बहुत कम ये ज़ाया करती हूँ। मैं इसी तरह से अंदर लपेट लेती हूँ, आपकी मर्ज़ी, आप बेशक उतार लीजिएगा। बस थोड़ी तेज़ आंच करके आप डायरेक्टली ऑयल में भी कर सकते हैं, लेकिन अंडे अंडा जो हम लगाते हैं ना, इससे ये फ़ायदा होता है कि ऑयल बहुत कम जज़्ब होता है, क्योंकि ब्रेड में ऑयल बहुत ज़्यादा जो है ना जज़्ब होता है, तो इसलिए आप अंडा लगा लेंगे ना तो सिर्फ आपका अंडा ऊपर से फ्राई होगा, तो आपका ब्रेड भी हो जाएगी, सिक जाएगी, लेकिन ऑयल बहुत ज़्यादा खर्च नहीं होगा। तो ये बहुत फ़ायदा होता है इससे ना। बस अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक हम इसको फ्राई करेंगे और फिर हम इसको उतार लेंगे चूल्हे से। मज़ेदार से कटलेट्स रेडी हैं, बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही यम्मी बनते हैं ये।
ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से नरम, बहुत मज़ेदार लगते हैं।
कटलेट्स से एंजॉय कीजिए, मज़ेदार से मज़ेदार से कटलेट्स। गरम बहुत हैं अभी। केचप लगाइए और ऐसे खाइए।
हम्म,
बहुत मज़े के।
ashora का रोज़ था आज, मैंने न्याज बांटी थी ashora की। मैंने फालूदा बना लिया था, मामा लोग के यहाँ हलीम बना था, वहाँ भी जाना था।
मैंने ली हैं थोड़ी सी सवैयाँ, ये रंग बिरंगी सवैयाँ होती हैं। ये दो तरह की जेली ली है मैंने, और थोड़ा सा मैं लूँगी तुख्म मलंगा, जिसको हम पानी में भिगो देंगे। दो से तीन टेबल स्पून आप ले लें। उबाल आ चुका है, इसमें हम ये सवैयाँ ऐड कर देंगे। इसको बस बहुत ज़्यादा नरम नहीं करेंगे, थोड़ी खड़ी खड़ी होंगी तो हम चूल्हा बंद कर देंगे और इसको निकाल लेंगे पानी से शरबत में ऐड करने के लिए। ये खुबानी में से जो भी बादाम निकलते हैं मैं उनको सेव करती रहती हूँ और फिर यूज़ कर लेते हैं हम लोग इस तरह से किसी मीठे में भी। बस मैं इनको अभी वही तोड़ के रख रही थी, मैंने मीठे में डालना है क्योंकि आज बादाम ख़त्म हो गए थे। इतने छोटे छोटे से हैं, मैंने इसको गर्म पानी में डाला है। अभी इसका छिलका उतर जाएगा तो मैं काट के इसको शरबत में यूज़ करूँगी। एक कप चीनी डाल देंगे। तकरीबन बादाम को मैंने काट के बारीक कर लिया है, अब हम इसको भी ऐड कर देंगे। तीन चार चम्मच कॉर्नफ्लावर ले लेंगे और या फिर कस्टर्ड पाउडर ले लेंगे। वनीला कस्टर्ड है तो बहुत ही अच्छा है, या स्ट्रॉबेरी कस्टर्ड। तो हम इसके बाद इसको डिज़ोल्व करेंगे इसमें और कस्टर्ड में डाल देंगे। ठंडे दूध में हमने इसको डिज़ोल्व करना है। इसको अच्छी तरह से मिक्सअप करेंगे और फिर हम अपने दूध में डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा करके कॉर्नफ्लावर ऐड करेंगे और अच्छी तरह से जल्दी जल्दी इसको चलाएंगे ताकि कोई गुठलियाँ ना बने इसमें। थोड़ा सा और कॉर्नफ्लावर ऐड कर देंगे। थोड़ा सा रूह केवड़ा डालेंगे, ये खुशबू के लिए होता है, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। अभी हम इसमें रेड सिरप डालेंगे, रोज़ सिरप, जेली, सवैयाँ वगैरह सब डालेंगे तो बहुत ही अच्छा सा जो है ना ये हमारा ज़बरदस्त सा custard sharbat की तरह रेडी हो जाएगा। इलायची डाल दी थी मैंने इसमें, दो से तीन इलायची चार चार डाल दें आप खुशबू के लिए, और बेशक आप पाउडर डाल दें इसका। ये थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी कस्टर्ड है, रेड स्ट्रॉबेरी कस्टर्ड।
बस अब हम चूल्हा बंद कर देंगे। बस हमें इतना ही गाढ़ा चाहिए। अब इसमें जो मैंने सवैयाँ उबाल के रखी हैं, जेली वगैरह, वो मैं फिर ठंडा होने पे डालूंगी और थोड़ा सा रोज़ सिरप भी डालूंगी। इसमें तुख्म मलंगा और सवैयाँ मैंने डाल दी हैं।
जेली आप इसमें बिल्कुल ठंडा होने पर डालिएगा, नहीं तो जेली पिघल जाती है दोबारा से।
तुख्म मलंगा और सवैयाँ डाल दी हैं मैंने। जेली को मैं कट कर रही हूँ। जेली को हम बारीक बारीक कट कर लेंगे। बारीक बारीक कटने कट करने के बाद हम इसमें इसमें क्यूब्स डाल देंगे। ये देखिए जी, बहुत ही खूबसूरत सी जेली हमारी रेडी है, बहुत ही प्यारी बनी है ये।
एक कप पानी में उबाल आने के बाद हमने जेली पाउडर डाल दिया था और हमने फिर उसके बाद फ्रिज में रख दिया उसको।
बस अब हम ये भी ऐड कर देंगे इसमें।
चीनी तकरीबन आधा कप मैंने और डाली थी क्योंकि मुझे कम लग रही थी। आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल लीजिएगा। तीन किलो दूध है तकरीबन ये, तो इसमें आप अपने हिसाब से लाजमी डाल लीजिएगा। कस्टर्ड पाउडर ना हो तो कोई बात नहीं, क्योंकि हमने रोज़ सिरप तो डाला ही है इसमें।
थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे रोज़ सिरप।
दो से तीन घंटे इसको फ्रीज़र में रख के ठंडा कर लें अच्छी तरह से। उसके बाद इसको सर्व करें। आइसक्रीम डालें तो बिल्कुल फालूदा लगेगा।
जी बेटा, मज़ेदार सा Falooda sharbat रेडी है। Falooda sharbat कह लें इसको, या फिर आप इसको।
बहुत ही प्यारी खुशबू आ रही है माशाल्लाह से, बहुत ही ज़बरदस्त ही बना है Falooda sharbat आप इसे कह सकते हैं। बिल्कुल फालूदे वाला टेस्ट दे रहा था। अगर आप इसमें आइसक्रीम डालेंगे तो फालूदा लगेगा। वीडियो पसंद आई है तो please like share and comment ज़रूर कीजिएगा। अपने।
ये है हमारा शरबत और ये मज़े मज़े का पुलाव, ये भी पुलाव, ये जर्दा, ये है हलीम। चलो बस अब हम रोज़ा खोलेंगे। आज भाभी ने हमारी दावत की है, हमारी नाज़िन भाभी ने। ये मेरी जेठानी जिन्होंने जिन्होंने हमें बुला लिया था नीचे, हम लोग नीचे चले गए थे, हमने वहीं पे अफ्तारी की। बहुत ही अच्छा लगा, बहुत अच्छा भाभी ने पुलाव बनाया था, बहुत अच्छा खाना था। बहुत शुक्रिया भाभी। दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह पाक सबका ashora का रोज़ा कबूल फरमाए, हमारा भी आपका भी न्याज़ बांटने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अल्लाह हाफ़िज़।